और अब रुक करते हैं Alwar का, जहां कोरोना के चलते अभी तक 2400 से ज्यादा लोगों की सैंपलिंग की जा चुकी है। साथ ही प्रशासन की मुस्तैदी और स्थानीय लोगों की मदद से लॉकडाउन का भी पूरी तरह से पालना कराया जा रहा है। यही वजह कि अभी तक कोई कोरोना पॉजिटिव नहीं मिला है। इस बीच कलेक्टर इंद्रजीत सिंह से खास बातचीत की हमारे सहयोगी अश्विनी यादव ने।
Alwar में पिछले पंद्रह दिन गुजर गए हैं, कोई भी कोरोना का पॉजिटिव केस नहीं है। ये Alwar के लिए अच्छी बात है और Alwar में काम कर रही उस टीम के लिए भी जो कोरोना योद्धा हैं और इस कोशिश में हैं कि Alwar किसी भी तरह इस महामारी से गुजर जाए। हमारे साथ जिला कलेक्टर हैं। सर, क्या मानते हैं कि ये पंद्रह दिन से बड़ा अच्छा साइन है हमारे लिए, Alwar के लिए, और किसको श्रेय इसका देते हैं?
देखिए, इसमें सबसे पहली बात तो ये है कि डिस्ट्रिक्ट Alwar की जो पूरी टीम है, चाहे वो मेडिकल टीम हो, चाहे वो पुलिस की टीम हो, प्रशासनिक टीम हो, यहाँ तक कि Alwar वासी हर एक व्यक्ति ने अपनी तरफ से प्रयास किया है कि कैसे कोरोना को ज़िले से दूर रखा जा सके। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं कि कोरोना एसिम्टोमेटिक भी रहता है, करियर की तरह से भी लोग आगे चल रहे हैं, जैसे जैसे रिलैक्सेशन बढ़ रहा है वैसे वैसे आवागमन अब आगे बढ़ेगा। तो मेहनत के साथ साथ मैं कह सकता हूँ कि ज़िला अभी तक लकी रहा है। हमें बहुत ज़्यादा एहतियात रखने की ज़रूरत है। जैसा कि आप समझ सकते हैं कि आज की तारीख में तकरीबन चौदह दिन से कोई भी पॉजिटिव केस नहीं आया है। हमारा प्रयास ये है कि इंडस्ट्री हमें कोरोना की फ़ाइट लड़ने में मदद करे। उदाहरण स्वरूप अगर कोई माइग्रेंट लेबर, अगर कोई ऐसी व्यवस्था है जिसको कि उन्हें नहीं करना चाहिए, उसमें हम उनको समझा रहे हैं और जहाँ तक उनके इश्यूज़ हैं उनको सुलझाना हम अपनी जिम्मेदारी समझ रहे हैं। तो दोनों चीज़ों का जो बैलेंस मैंने आपको निवेदन किया वो बनाने का Alwar ज़िले में प्रयास हो रहा है। कि Alwar ज़िले में कुल अभी तक सात केसेस आ चुके हैं, तीन लोग अभी तक डिस्चार्ज होके अपने घर आ चुके हैं, होम क्वारंटाइन में हैं। दो लोगों को एसएमएस ज़िला प्रशासन जो है वो उनको दो को नेगेटिव कह के अभी वो आरयूएचएस में है और दो लोग अभी एसएमएस में ऑब्जर्वेशन में हैं। सभी से लगातार हमारे कंट्रोल रूमों से बात हो रही है। बात यही सामने आ रही है कि सभी लोग सेफ़ हैं, कोई ऐसी प्रकार की दिक्कत नहीं है। लेकिन इसके साथ साथ ये एक चिंता का विषय ये है कि इतने बड़े ज़िले में जहाँ इतना ज़्यादा इनवर्ड आउटवर्ड मूवमेंट होता है, उस ज़िले में इतने लंबे समय से अगर कोई पॉजिटिव केस नहीं आ रहा है तो हमें अपनी स्क्रीनिंग, हमें अपनी टेस्टिंग की व्यवस्था को और ज़्यादा पुख्ता करना होगा। उदाहरण स्वरूप Alwar शहर में अभी तक कोई केस सामने नहीं आया है, भिवाड़ी जैसे ऐसे टाउन में भी केस सामने नहीं आया है। तो हमने स्पेशल टीम्स अब दोबारा लगाई हैं। पहले भी ये टीम्स काम कर रही थी, लेकिन अब एडेड फोकस के साथ ये टीम्स लगी हैं कि कोई पॉजिटिव केस जो दस दिन बाद सामने आए, जब संक्रमण बढ़ चुका हो, उससे अच्छा है कि उसको पहले दिन देखा जाए, आइडेंटिफाई किया जाए और आइसोलेट कर लिया जाए।
तौर पर Alwar के लिए एक अच्छी बात है कि पंद्रह दिन से पॉजिटिव केस नहीं है, लेकिन ये भी ध्यान रखने की बात है कि आगे भी लॉकडाउन का पालन करें। इंडस्ट्री जिस तरह शुरू होंगी तो शायद जिला पटरी पर लौटेगा, प्रदेश पटरी पर लौटेगा, लेकिन अभी और ध्यान रखने की ज़रूरत होगी। Ashwini Yadav, First India News, Alwar.